नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Online Legal Advice में। कई बार कोर्ट में जब आप जाते हैं, कोर्ट में जब आपका काम ख़त्म हो जाता है तो आपको ज़रूरत पड़ती है सर्टिफाइड कॉपी की। जी हाँ, सर्टिफाइड कॉपी के लिए या कि वो ऑर्डर की हो सकती है, या जजमेंट की हो सकती है, या डिक्री की हो सकती है, या कोई और भी दूसरे डॉक्यूमेंट जिनकी सर्टिफाइड कॉपी की आपको ज़रूरत है। इसके साथ ही दोस्तों, आपको यह ध्यान में रखने वाली बात है कि सर्टिफाइड कॉपी की ज़रूरत आखिर क्यों होती है। कई बार जब आप डिवोर्स का केस लड़ रहे हैं या कोई सिविल सूट लड़ रहे हैं या कि कोई क्रिमिनल केस लड़ रहे हैं, तो आखिरी में आपको जजमेंट या ऑर्डर या सर्टिफाइड कॉपी की ज़रूरत पड़ती है। अब इस कंडीशन में आपका जो लॉयर है या कि आप खुद, आप सर्टिफाइड कॉपी निकालते हैं और इस कंडीशन में आपको यह ध्यान में रखने वाली बात होती है कि जो ज़ेरॉक्स कॉपी है, यानी जो फ़ोटो कॉपी है या ज़ेरॉक्स कॉपी अगर आपके पास कुछ है भी तो वह काम नहीं आएगी। कई मायने में आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के जैसे सर्टिफाइड कॉपी प्रोड्यूस करनी होती है, चाहे आप दोबारा रीमैरिज के लिए हो या कि अगर आपने बेल एप्लीकेशन किसी कोर्ट में फ़ाइल की है, आपकी लोअर कोर्ट से बेल रिजेक्ट हो गई है, आपको हाई कोर्ट में अपील करनी है या हाई कोर्ट से ऑर्डर को सुप्रीम कोर्ट में अपील करनी है, तो इन सारी ही कंडीशन पे आपको सर्टिफाइड कॉपी की ज़रूरत पड़ती है। जैसा मैंने आपको बताया कि ये ऑर्डर भी हो सकता है, जजमेंट भी हो सकता है, डिक्री भी हो सकता है। दोस्तों, बात करेंगे कि क्या स्टेप इन्वॉल्व है। इसके पहले हमेशा की तरह मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल Online Legal Advice अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए जिससे हमारे लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलते रहें, आप तक पहुँचते रहें। दोस्तों, आपका बहुत जो कीमती महत्वपूर्ण समय आप हमें देते हैं उसके लिए आपका बहुत स्वागत है, आपका बहुत धन्यवाद है। और इसके साथ ही हमारे एक लाख सब्सक्राइबर रिसेंटली कंप्लीट हुए, आप सभी का मैं हृदय से धन्यवाद करता हूं। आते हैं अपने टॉपिक पे और दोबारा से बात करते हैं कि सर्टिफाइड कॉपी ऑब्टेन करने के लिए कोर्ट से क्या-क्या स्टेप इन्वॉल्व होंगे। सबसे पहला, सर्टिफाइड कॉपी लेने के लिए एक डॉक्यूमेंट आपको मिलता है जिसे एक रेलिवेंट फॉर्म भी हम कह सकते हैं, जिसे नॉर्मली सर्टिफाइड कॉपी फॉर्म कहा जाता है। ये किसी भी कोर्ट में, जिस भी कोर्ट से आपको सर्टिफाइड कॉपी लेनी है, उस कोर्ट में जो भी जेरोक्स या फोटोकॉपी मशीन्स होती हैं जो फोटोकॉपी करते हैं वहाँ पे मिल जाएगी, या कि कोर्ट के क्लर्क से मिल जाएगी, या कि कोर्ट के बाहर मिल जाएगी। काफ़ी इजी होता है, दो या तीन या पाँच रुपये का ये फॉर्म होता है। इस फॉर्म को कम्प्लीटली आपको भरना होगा, यानी दोनों ही पार्टीज, पिटिशनर और रिस्पोंडेंट, दोनों की ही कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको भरनी पड़ेगी। केस का नंबर मेंशन करना पड़ेगा, जज का डिटेल मेंशन करना पड़ेगा कि जज का डिजिग्नेशन क्या है, नाम क्या है, किस कोर्ट में बैठते हैं, ये मेंशन करना पड़ेगा। जो भी आप ऑर्डर, जजमेंट या डिक्री, उसकी तारीख क्या है, किस तारीख को वह डिसाइड हुआ है, यह भी आपको मेंशन करना पड़ेगा। Name of parties, date of judgement, ये सारी चीज़ें आप भरने के बाद में इसको एक जो भी आपने फॉर्म सर्टिफाइड कॉपी फॉर्म भरा है उसे सबमिट कर दीजिए। सबमिशन के लिए आप कोर्ट में पता कीजिए कि किस जगह सर्टिफाइड कॉपी मिलती है, चाहे वह उसी कोर्ट में अगर मिलती है तो उस कोर्ट के क्लर्क को, जुडिशियल क्लर्क को आप दीजिए। अदरवाइज़ अगर कुछ अलग से काउंटर है तो उस काउंटर में जाकर के आप प्रिस्क्राइब्ड फीस के साथ में, मतलब कोर्ट फीस भी लगती है, पाँच रुपये का टिकट, दस रुपये का टिकट या पचास रुपये का टिकट, जो भी प्रोविजन है उस हिसाब से टिकट लगाइए। आपके सिग्नेचर, आपका सारा डिटेल जो मैंने आपको बताया वो मेंशन करने के बाद में आप कंसर्न जुडिशियल क्लर्क को, या कि अगर उसके लिए अलग काउंटर है सर्टिफाइड कॉपी ऑब्टेन करने के लिए, तो वहां पे फॉर्म सबमिट कर दीजिए। अब इसके बाद में कई बार ज़रूरत पड़ती है कि जुडिशियल क्लर्क, यानी जिस भी कोर्ट से आपको सर्टिफाइड कॉपी लेना है, वहाँ का जो क्लर्क होता है उस क्लर्क के या के सिग्नेचर लगेंगे या जज के सिग्नेचर लगेंगे। तो उस फॉर्म सबमिशन के पहले जो भी आप सर्टिफाइड कॉपी सबमिट करने वाले हैं उससे पहले जिसे भी आप सबमिट कर रहे हैं उससे पूछ लीजिए। अगर जुडिशियल क्लर्क जेसी के सिग्नेचर चाहिए तो आप जुडिशियल क्लर्क का सिग्नेचर ले लीजिए, अगर आपको जज का सिग्नेचर चाहिए तो आप जज का सिग्नेचर ले लीजिए और उसके बाद में ही आप सबमिट कीजिए। आप जानते हैं कितना समय लगेगा आपको सर्टिफाइड कॉपी ऑब्टेन करने में, लेने में? कई मायनों में एक से दो या तीन दिन का समय लग जाता है, लेकिन कई बार पंद्रह दिन का भी समय लग जाता है या उससे ज़्यादा का भी समय लग जाता है। यह डिपेंड करता है कि नेचर ऑफ डॉक्यूमेंट कैसा है, मतलब किस तरीके का डॉक्यूमेंट आप निकाल रहे हो। इसके बाद कई बार कोर्ट टू कोर्ट भी डिपेंड करता है, अलग-अलग जगहों के हिसाब से भी डिपेंड करता है, जजेस के हिसाब से भी डिपेंड करता है। तो भी नॉर्मली अगर आपको एक सर्टिफाइड कॉपी चाहिए, आज अगर ऑर्डर या डिक्री या जजमेंट हुआ है तो लगभग दो से तीन दिन का इसमें समय लगता है। बहुत मैक्सिमम हुआ तो पंद्रह दिन का भी समय लगता है। अगर काफ़ी ज़्यादा पेंडिंग केसेस हैं तो थोड़ा समय और भी लग सकता है। जैसा मैंने आपको बताया सर्टिफाइड कॉपी कौन निकाल सकता है। अगर आप पिटिशनर हैं या रिस्पोंडेंट हैं, यानी आप अगर पार्टी हैं उस केस में, तो आप खुद ही निकाल सकते हैं। अदरवाइज आपने जिस भी लॉयर को अपॉइंट किया है, आपके ऑन बिहाफ लॉयर आपके लिए सर्टिफाइड कॉपी निकाल सकता है। किसी थर्ड पर्सन को अगर सर्टिफाइड कॉपी निकालनी है तो उसे रीज़न मेंशन करना पड़ेगा कि ये सर्टिफाइड कॉपी वो किस पर्पस और किस रीज़न की वजह से कोर्ट से लेना चाहता है। दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी निश्चित रूप से आप कमेंट बॉक्स पे मेंशन कीजिए। इसके साथ ही आपके जो सवाल है वो भी कमेंट बॉक्स पे मेंशन कीजिए। आपका बहुत कीमती और महत्वपूर्ण समय जो आप हमें देते हैं इसके लिए आपका धन्यवाद। अगर आपकी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए आप मुझे बात करना चाहते हैं तो हमारा अपॉइंटमेंट लिंक मेंशन है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहां से जाकर के आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं और आप मुझे आपकी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए बात कर सकते हैं। आपका बहुत कीमती और महत्वपूर्ण समय जो आपने मुझे दिया, आप सभी का बहुत धन्यवाद।